महराश में 24 गंटे में सामने आये 3,890 नए मामले कुल आकड़ा 1,42,000 के बार अब तक 6,749 लोगों की मौत मुंबई में 24 गंटे में सामने आ कुर्णा के 1,118 नए मामले 28,548 एक्टिव केस मुंबई में जल शुरू होगा कुर्णा मरीजों के लिए बन रहा 1000 बेट वाला कोविग केर सेंटर बीमसी नेका मरीजों को मिलेगी पूरी सुविधा मुंबई में कुर्णा को कंट्रोल करने के लिए बीमसी मिशन यूनिवरसल टेस्टिंग करेगी शुरुआत एक लाख एंटिजन किट्स खरीदे जाएंगे लॉकडाउन के बास से बन पड़े बीमसी मार्केट होंगे शुरू और डीवन की तरज पर खुलेंगे संजे कुमान युक्तुवे महराज के चीफ सेकेटरी बीजून को रिटार होने जा रहे अजोए मेता को बनाये गया मुख्यमत्री उद्धर ठाकरे का मुख्य सलाकार मुंबई के मलाट में दो मुष्टे मियोकों ने पेश की मिसाल कोर्णा मरीजों को फ्री में दे रहे हैं ऑक्सीजन सिलेंडर मुंबई में जोणे ने चर्च में साधे समारों में रचाई शादी बचे हुए पैसों से कॉरंटीन सेंटर को बेट और ऑक्सीजन सिलेंडर गिफ्ट किये महराष्ट सरकार ने खारद नहीं किये गए चीजी कंपनियों के साथ M.O.U. रिष्टे सुधारे तो बहाल होगा करार मुंबई में कॉर्णा मरीजों के लिए बन रहे एक हजार बेट वाले गोविट केर सेंटर के काम अंतीम चरण में बीम से ने का मरीजों को मिलेगी पूरी सुनिदा मुंबई की भीवन्डी कॉरंटीन सेंटर से हत्या का एक आरोपी फरार कोर्णा संकरमित थाया आरोपी मुंबई में 95 बास्की काला बाजारी बेनकाब महंगे दाम पर बेचे जा रहे मास्क ठाने में केक पॉइंट सेंटर पर चोरो ने बुला धावा शेटर का लॉप तोड़कर गल्ला खाली कर गए बदमाश चंदरपूर में बिजली बिल माफ करने की मांग को लेकर मुंडन अंदोलन सरकार के खिलाब जमकर नारे बाजी महराश में के जालना में दिल दहलाने वाली ख़बर तालाप के परिक खिलने के पाच लणकियों की डूब कर मौट 25,000 से ज़्यादा कॉर्णा संकर में 1700 से ज़्यादा लोग गवा चुके हैं जाल सूरत के एक बैंक में पुलिस कर्मी की डादागरी भीतर गुसकर महला करमचारी के साथ मारबिट वीडियो वारल होने पर सस्पेंट सूरत में महिला बैंक कर्मी के साथ पसलूकी के मामले में वित्त मंत्री ने जताई नाराजगी का अब बरदास्ट नहीं होगी किसी बैंक कर्मी की सुरक्षा से खिलवागा कर्ना काल में दीगे रियायतों के 30 जून को खत्क होने के बाद बदलेंगे बैंक को गिनियम एक जुलाई से एटियम से पैसे निकालने पर लगेंगे पुराने चार्ज क्रेडिट कार्ड के जरीए खरीदारी में हुआ इजापा कोरना से पहले की स्थर पर पहुंचा क्रेडिट कार्ड का स्तेमार बीमा कमपनियों को कोवीड-19 के लिए शॉर्ट टर्म हेल्ट इंशूरेंस पॉलिसी पेश करने की इजाज़त आयार डियाई ने जारी की गाइडलाइन्स बड़े भाई के बाद अधिलमाने भी कर्जमुक्त होने के रास्ते पर चलने को तयार अगले साल तक रिलाइन्स इंफ्रा को लोन फ्री करने का लक्ष म्यूचल फंड में पहली बार किसी कंपनी ने चाल लाग करोड रुपे के एउएम को किया पारे इस बे एमेप ने हासल किया रिकॉर्ड बारते चीन से इंपोर्ट होने वाले कुछ स्टील प्रोडट्स पर एंटी टंपिंग ड्यूटी लगए देक्षिन कोरिया और व्येतनाम वे लिस्ट में श्यामिन अल्यूमिनियम असोसियेशन ने की एक्सपोर्ट के सावनों पर रॉड टैप स्कीम लागू करने की मांग तेरह मांच को सरकार ने किया था ड्यूटी हटाने का एलाग नमस्कार मैं हूँ भूवनेश सेंगर आप देख रहे मुंबई मेर्टू बड़ी खबर महराश में बीते 24 गंटे में कोरोने के 3890 ने मामले सामने आए है वहीं 24 गंटे की बात करें बीते 24 गंटे की तो 72 लोगों की कोरोना से मौट हुई है पूरे महराश में अब तक महराश में कोरोना के मामले 10,5 के करीब آकडा तेजी से बढ़तावा 1,42,900 मामले सामने आ चुके है और महराश में कोरोना से अब तक 6,749 लोगों की जान जा चुकी है महें मुंबई की बात करें तो 24 घंटे में 1,188 नए केसा है महराश में 24 घंटे का जो आकड़ा है वो 3,890 NCP मुख्या शरत पवार के खिलाफ बयान बाजी करने वाले बीजेपी विधायक के खिलाफ कई शहरों में NCP कारी करताओं ने जोदा प्रशन की विधायक ने शरत पवार को महराश के लिए कोरोना कहा था च्यारत पवार के खिलाफ इस भाशा का इस्तमाल NCP कारेकरताओं को नागवार बुज़रा बीजेपी मलसी के खिलाफ महाराश्र के वाशिम, अकोला, नासिक में NCP कारेकरताओं ने प्रदरशन किया अज सुबे भाजब के विदायक गोपीचन पड़ड कर इन्होंने महाराश्र की असमिता, महाराश्र का स्वाविमान आदरनिया पवार साथ के बारे में चोल बात किये उसके निशेद में आज अकोला के राष्ट्रवाजी कॉंगरस पाटी ने इनका पुतला चलाया है धन्गर समुदाय से आने वाले 49 साल के गोपीचन पडल कर एक प्रेस कॉंफरेंस में शरत पवार को धन्गर आरक्षण के लटकने का जिम्मिदार बता रहे थे शरत पवार है या महराष्ट्राला लागलेला कॉरोना है आसमाज महता है करन राज्यातल्या बहुजानांचे वर्ती अत्याचार करनेची भुमिका तेंची कायम रहे लेली आहे आनि ते पुड़ई चालो ठेवतील पडलकर कारोप था के पुरानी बीजेपी सरकार ने धनगरों के लिए एक हजार करोड रुपे के पैकेज की घोशना की थी पर इस सरकार ने धनगरों को एक पैसा नहीं दिया पडलकर 2019 के विधान सभाचुनाप से पहले ही वीजेपी में आये थे और बारमती में अजित पमार के खिलाफ लड़कर अपनी जमानत तक जब्त करा बैठे थे आज तक ब्यूरो एक्टा सुशान सिंग राजपूत की पोस्मोटम की फाइनल रिपोर्ट पूलिस को मिल गई है विसरा को केमिकल एनालिसिस के लिए भेज दिया गया है शुशान सिंग राजपूत की फाइनल पोस्टमॉटम रिपोर्ट में भी उनकी मौत की वज़ा फासी से दम गुटना बताई गई है पुलिस ने डीजी फॉरेंसिक को खत लिखकर शुशान के विसरा की केमिकल एनालिसिस जल ही करवानी की गुजारिश की है ताकि केस की जाज को जल से आगे बढ़ा जा सके अभिनेता सुशान सिंग राजपूत की मृत्यू के मामले में पुलिस को फाइनल पोस्टमॉटम रिपोर्ट प्राप्त हो चुकी है और इस पोस्टमॉटम रिपोर्ट को कुल पांच डॉक्टर ने पूरे अनालिसिस के बाद साइन किया है शुशान की सुसाइट को दिशा सालियान की सुसाइट से जोडने वाली थियरी को भी पुलिस ने सीरे से खारिश कर दिया है दिशा टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी में काम करती थी जिसे उदैशिंग गौरी चलाते है दिशा सालियान सुशान से सिर्फ एक बार मिली थी शुशान के पिता तीन बहने एक्टरिस रिया चक्रबर्ती, कास्टिंग डायेक्टर मुकेश छाबडा, दोस्त और पब्लिसिस्ट रही रोहिनी अयर के साथ पुलिस ने सुशान के सुसाइट के केस में 23 लोगों का बयान दर्च किया है जिन 23 लोगों के बयान दर्च किये हैं उनमें से पुलिस के मुताबिक सुशान के सुसाइट के वर्क बिल्डिंग के सीटीवी कैमरे काम कर रहे थे जब सुशान ने फासी लगाई उस समय उनका कुट्ता दूसरे कमरे में था पुलिस का ये भी कहना है कि अन्यकई लोग हैं जिनके बारे में पुलिस को अभी पता चला है उन्हें भी अब स्टेटमेंट के लिए बुलाया जा चुका है सुशान का एक बड़ी प्रोडक्शन हाउस के साथ जो कॉंट्रैक्ट था वो कॉंट्रैक्ट कॉपी भी मिल चुकी है पुलिस को और इससे यही पता चलता है कि 2002 में यह कॉंट्रैक्ट सुशान सिंग राजपूत ने साइन किया था क्यामरा परसन किरन सपकाल के साथ दिवेश सिंग मुंबई आज ता मुंबई में अभी रोजाना साड़े चार हजार लोगों का कॉर्णा टेस्ट किया जा रहा है जिससे बढ़ा कर BMC 6,000 करने वाली है इसके बद मरिजों की तादाद भी बढ़ेगी ज्यादा लोगों को कॉरंटीन की आउशकता होगी BMC की क्या तयारिया है आई इस रिपोर्ट में जानते है मुंबल में सरकार टेस्टिंग बढ़ा रही है ज्यादा फोकस स्लम इलाकों में होगा स्लम में पॉजिटिव पाई जाने वाले मरिजों को इंस्टिटूशनल क्वारंटीन करना जरूरी होता है और उनके हाई रिस कॉन्टेक्ट्स को भी ताके उनसे परिवार और आसपास रहने वालों को संक्रमन ना फेले बड़ी बड़ी इमारतों में रह रहे लोगों को तो कह दिया गया कि आप अपने घर में ही कॉरिंटाइन करें लेकिन पिछले कुछ दिनों में जैसे जैसे कोरोना का केस बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे यह जो रेशियो है स्लम्स में यानि कि पहले एक आदमी अगर पॉजिटिव होता है तो उसके साथ 10 लोगों को कॉरिंटाइन किया जाता है वो रेशियो बढ़ता ही गया मुंबई में जैसे जैसे केस बढ़े पहले होटल और बाद में खाली पड़ी बिल्डिंग, हॉस्टल, वर्ली के एनसे आई डोम जैसे इंडोर स्टेडियम को क्वारंटीन सेंटर में बदल दिया गया मुंबई में अभी रोजाना साड़े 4,000 लोगों का कॉरिंटेस किया जा रहा है जिसे बढ़ा कर BMC 6,000 करने वाली है इसके बद मरिजों की तादाद भी बढ़ेगी ज्यादा लोगों को कॉरिंटीन की आउशकता होगी BMC की क्या तयारिया है? आई इस रिपोर्ट में जानते है मुंबई में सरकार टेस्टिंग बढ़ा रही है ज्यादा फोकस स्लम में इलाकों में होगा स्लम में पॉजिटिव पाई जाने वाले मरिजों को इंस्टिटूशनल क्वारंटीन करना जरूरी होता है और उनके हाई रिस्ट कॉन्टेक्ट्स को भी ताके उन से परिवार और आस पास रहने वालों को संक्रमन ना फेले प्रेस्टियों में रह रहे लोगों को तो कह दिया गया कि आप अपने घर में करें लेकिन पिछले कुछ दिनों में जैसे जैसे कोरोना का केस बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे यह जो रेशियो है स्लम्स में यानि कि पहले एक आदमी अगर पॉजिटिव होता है तो उसके साथ 10 लोगों को कॉरेंटाइन किया जाता है वो रेशियो बढ़ता ही गया मुंबई में जैसे जैसे केस बढ़े पहले होटल और बाद में खाली पड़ी बिल्डिंग, हॉस्टल, वर्ली के एनसे आई डोम जैसे इंडोर स्टेडियम को क्वारंटीन सेंटर में बदल दिया गया इसके अलावा वोहान की तर्ष पर चन दिनों में 2000 की शमतावाले दो में एक शिफ्ट अस्पताल भी BKC में बनाए गए, क्वारंटीन सेंटर में रह रहे है, मरीजों के मिले जोले अनुभव रहे, खाने की क्वालिटी को लेकर सबसे ज्यादा शिकायते आई पर 4-5 दिनों के बाद जब पानी खितम हुआ और वहां के मम्मी और उनने पानी मंगा उनसे उन करमचारियों से तो उन्होंने कहा कि नहीं अभी बिश्दर का पानी खितम हो गया, अब बहुत बशेंदा पानी पिना मुंबई में दो तरह के क्वारंटीन सेंटर यानि कोविद केर सेंटर है पहला कोविद केर सेंटर वन इसमें कोरोना के हाई रिस्क संदिग्दों को रखा जाता है यानि वो लोग जो कोरोना मरीजों के बेहत नजदी की संपर्क में रहे और उनमें कोरोना का संक्रमन होने की आशंका ज्यादा है मुंबई में CCC1 में 47,999 बैड है इनमें 17,614 बैड घिरे हुए है दूसरी केटेगरी है कोविद केर सेंटर टू जिनमें बिना लक्षन वाले या बहुत हलके लक्षन वाले मरीजों को रखा जाता है CCC2 में फिलहाल बैड संक्या 24,736 है इनमें से 2,999 बैड पर फिलहाल मरीज भड़ती है मुंबई में फिलहाल 30,000 से ज्यादा एक्टिव केस है 2-3 हफते से मुलुन, भांडू, पंधेरी, मलाड, बुरीवली, दहिसर और कांदीवली जैसे इलाकों से कोरोना के केस ज्यादा आ रहे है जून के आखिर तक एक और बड़ा क्वारंटीन सेंटर मुंबई में तयार हो जाएगा मुस्तफा शेक के साथ विद्या मुंबई आज तक